सो गाइज आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने पीसी या Laptop में whatsapp यूज़ करना चाहते हो तो आप कैसे कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं whatsapp यूज़ कर रहा हूँ अपने पीसी में, Laptop में। तो आप भी ऐसे ही अपने जो है पीसी या Laptop में whatsapp को यूज़ कर सकते हैं। देख सकते हैं किसी से भी चैट कर सकते हैं आप, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो यहाँ पर ऐसे ही आप जो है अपने Laptop में ईजिली whatsapp को डाउनलोड कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा आपको करना क्या होगा, कैसे करना होगा। तो यहाँ पर मेरे पास जो है विंडो 11 है, तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ आपको प्रोसीजर कैसे क्या करना है इसको डाउनलोड करने के लिए अपने पीसी या Laptop में। यहाँ पर आपको अपने ब्राउजर में आना है। ब्राउजर में आने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है whatsapp डाउनलोड फॉर विंडो। आपकी जो भी विंडो होगी आपको यहाँ पर लिख देना है। मेरी विंडो 11 है, देन मैंने यहाँ पर लिखा विंडो 11। आपके सामने ये सबका निकल कर आ जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और गूगल प्ले स्टोर, और यहाँ पर अदर वेबसाइट्स भी निकल कर आएंगी। और यहाँ पर अगर आपके सामने माइक्रोसॉफ्ट स्टोर है आपके पीसी या Laptop के अंदर, तो आपको डायरेक्टली इसी लिंक पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर गेट इन स्टोर ऐप है, यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पर ओपन माइक्रोसॉफ्ट स्टोर, यहाँ पर ये नोटिफिकेशन आ चुका है। अब यहाँ पर ओपन माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये रिडायरेक्ट हो जाएगा आपके माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पर। आप डायरेक्टली माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को भी ओपन कर सकते हैं, बट अगर आपके पास नहीं है, आप अदर वेबसाइट पर जाना चाहते हैं तो आप ब्राउजर से जा सकते हैं। तो यहाँ पर डायरेक्टली मैंने इसको ओपन करके रखा हुआ है, डाउनलोड करके रखा हुआ है, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद डायरेक्टली यहाँ से मैं इसको ओपन करता हूँ तो आप देख सकते हैं ऐसे ही आप यहाँ पर इसको यूज़ कर सकते हैं। यूज़ करने के लिए आपको मालूम ही होगा अपने जो है Mobile में अपना whatsapp ओपन करने के बाद वहाँ पर जो है आपको सेटिंग में जाके ये स्कैनर दिखा देगा, आपको स्कैन में जाके स्कैन कर लीजिएगा तो डायरेक्टली यहाँ से लिंक हो जाएंगे आप। तो ऐसे आप यूज़ कर पाएंगे। तो ऐसे आप अपने whatsapp को अपने पीसी या डाउनलोड पीसी या Laptop में डाउनलोड कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। गाइज अगर आप किसी अदर वेबसाइट से जो है यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी देख सकते हैं। बहुत सारी वेबसाइट आपको देखने को मिल जाती हैं, जैसे अप टू डाउन है, यहाँ पर ये वेबसाइट से भी आप चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है, लेटेस्ट वर्जन करना चाहते हैं तो लेटेस्ट वर्जन पर जाकर क्लिक कर दीजिएगा, तो यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो हो जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने यहाँ से भी डाउनलोड करके रखा हुआ था, तो इसलिए आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। देख सकते हैं मैंने इंस्टॉल करके रखा हुआ है, यहाँ पर इंस्टॉल का बोल रहा है, तो यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा तो यहाँ से भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ऐसे ही आप इजीली जो है अपने Laptop या पीसी में whatsapp को डाउनलोड कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। सो गाइज बस होप आपको सब कुछ समझ आ चुका है। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सॉल्यूशन लेकर आऊंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.